नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, भारतीय एक्सपोर्ट से लेकर एक बहुत बड़ी न्यूज आ रही है जो भारत के लिए बहुत ही अच्छी है, और लेकिन एक तरह से सोचने की भी बात है कहीं ना कि कहीं वो भारत के लिए कहीं बुरी खबर ना बन जाए। दोस्तों, खबर क्या है, आइए पूरी विस्तार से समझाता हूँ। दरअसल दोस्तों, बात यह है कि रूस ने जब यूक्रेन पर हमला किया था तो ये जब युद्ध स्टार्ट हुआ तो इसके युद्ध को रोकने के लिए पश्चिमी देश और ख़ास करके यूरोपियन कंट्रीज़, जो यूरोपियन यूनियन है, इसने यूरोप रूस के ऊपर प्रतिबंध लगा दिए थे, कुछ सैंक्शन लगा दिए थे कि रूस के पास पैसे कम पहुँचे, उसके पास पैसे कम पहुँचेंगे तो वो ज़्यादा लंबे समय तक वो लड़ाई अपनी जारी नहीं रख पाएगा और ये युद्ध ख़त्म हो जाएगा रूस और यूक्रेन के बीच का। अमेरिका ने भी खूब सैंक्शन लगाए थे, लेकिन दोस्तों इसके सैंक्शन लगाने का रूस पे कोई खास असर पड़ा नहीं। सैंक्शन लग गए लेकिन युद्ध आज भी चल रहा है, जबकि युद्ध के दो साल कंप्लीट हो गए, सोचिए दो साल से भी ज़्यादा हो गया, तो वो उसमें कोई फ़र्क नहीं आया। लेकिन अब क्या दिक्कत है, यूरोपियन यूनियन पहले रूस से अपने ज़रूरत का वो ख़रीदता था ईंधन, यानी कि कच्चा ऑयल। अब क्रूड ऑयल परचेस करता था, अब सैंक्शन लगा दिए तो अब तो परचेस नहीं कर सकता। तो यूरोपियन यूनियन ने इसका एक शॉर्टकट निकाला। शॉर्टकट क्या निकाला, वो रूस से ना परचेस करके वो भारत से परचेस करने लगा। अब भारत तो कोई ऑयल का प्रोडक्शन करता नहीं है, भारत में तो होते नहीं, तो भारत ने भी क्या किया, भारत ने रूस से कच्चा ऑयल परचेस करना शुरू करा। कच्चा ऑयल परचेस करना स्टार्ट किया, फिर उसको रिफाइन किया और रिफाइन करने के बाद यूरोपियन यूनियन को बेच दिया। अच्छा, अब आप कहेंगे कि वो भारत से क्यों ले रहा है, अरब देशों से यूरोप क्यों नहीं खरीद सकता है? तो वो अरब देशों से इसलिए नहीं खरीद रहा है क्योंकि भारत जो तेल दे रहा है वो उसको सस्ता मिलता है, क्योंकि रूस जो भारत को बेचता है वो डिस्काउंटेड प्राइस पे बेचता है, तो यूरोपियन यूनियन को भी डिस्काउंटेड रेट पे मिल जाता है, मतलब मार्केट से सस्ते रेट पे मिलता है ऑयल, इसलिए वो हमसे परचेस कर लेते हैं। तो अब बात यह है कि जब रूस के ऊपर सैंक्शन लगा है तो ये परचेस कैसे करते हैं, चाहे वो भारत से ही क्यों ना हो। तो अब रूस का, यूरोपियन यूनियन का कहना है, उन्होंने, उनके सांसदों का ही कहना है कि भारत से जो हम ऑयल परचेज करते हैं वो रिफाइंड ऑयल होता है, वो कच्चा ऑयल नहीं होता, और भारत जो रूस से परचेस करता है वो कच्चा ऑयल होता है। तो इसका मतलब दोनों डिफरेंट प्रोडक्ट हैं, इस ये बोलते हैं रूस वाले। तो मतलब वो अपने हिसाब से चीज़ों को बदलते हैं, क्योंकि यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर ये डिस्कशन होता है कि जब रूस के ऊपर सैंक्शन लगे हैं और रूस से जब भारत कच्चा तेल परचेस कर रहा है तो भारत के ऊपर भी सैंक्शन लगने चाहिए, आखिर भारत भी तो वही चीज़ कर रहा है और फिर उसी का ऑयल हम ले रहे हैं, यूरोपियन कंट्रीज ले रही हैं। तो उनके सांसदों ने अपनी पार्लियामेंट में खड़े होकर ये बताया कि ये हम सेम चीज़ नहीं परचेज़ करते, वो डिफरेंट प्रोडक्ट है, उसको रिफ़ाइन कर दिया गया है और रिफ़ाइन करने के बाद हमको मिला है। तो पूछा गया कि फिर भी आप ले क्यों रहे हो उनसे, तो उनका सिंपल सा ये कहना है कि हमको ये डिस्काउंटेड रेट पे मिलता है, मतलब बाहर से बाज़ार से थोड़ा सस्ता मिल जाता है, इसलिए हम इस तेल को प्रेफर कर रहे हैं और ख़रीद रहे हैं। हालांकि इससे तो भारत का बहुत फ़ायदा है। भारत का ये फ़ायदा है कि भाई हमें एक बिज़नेस मिला हुआ है, उससे हम दो पैसे कमाते हैं, वो कहीं ना कहीं हमारी इकॉनमी में लग रहा है, हमारे एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं, इससे हमारा फॉरेन रिजर्व बढ़ता है और रूस को भी उससे फ़ायदा होता है, वो हम उसका तेल बिक रहा है इसी के बहाने, इसी वो उसको पास पैसे पहुंचते हैं, वो उसकी फंडिंग हो रही है ताकि वो अपने भी देश को आगे बढ़ाए और उसकी जो पैसे लग रहे हैं इस वक्त युद्ध में वो भी वो मैनेज कर सके, इससे रूस का भी फ़ायदा है। तो दोस्तों एक चीज़ तो ये है कि भारत के ऊपर ये लोग सोचते तो हैं सैंक्शन लगाने का, लेकिन इन लोगों के पास कोई स्कोप ऐसा है नहीं, चाहे वो अमेरिका हो चाहे यूरोपियन यूनियन हो, ये लोग दूसरे के हिसाब सब अपने लिए तो रूल नहीं बना सकते कोई भी अजीब सा, बस उसका काट ज़रूर बता देते हैं। अब जैसे इसमें एक इन्होंने बीच का एक रास्ता बता दिया कि हम उनसे भारत से डायरेक्ट कोई परचेज़ नहीं करते जो रूस सेल कर रहा है, हम दूसरा प्रोडक्ट परचेज़ करते हैं। दोस्तों ये ऐसी <laughs> बातें आती हैं। चलिए खैर हमारे लिए तो अच्छी बात है कि हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। ओके दोस्तों, आगे कुछ और चीज़ें अगर पता लगती हैं तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।